Hello everyone, welcome to NiK education. मैं हूं मोहसिना खान। तो जैसा कि आपको पता है कि मेरा जो क्लास है आपका, आज ये आपका जो क्लास है एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आपका क्लास, क्योंकि आज मैं आपको पेट आपका जो पीईटी एग्ज़ाम है उसके बारे में मैं आपको डिस्कस करने वाली हूँ। उसमें आपका जो एग्ज़ाम, बहुत सारे जो आपके ऐसे अभ्यर्थी हैं जो पिछली बार क्या हुआ था, आप एग्ज़ाम हुआ था हमारा पेट का पहली बार, तो क्या था, बहुत सारे जो अभ्यर्थी हैं, उम्मीदवार हैं, उन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया था, ये नहीं कर पाए थे किसी कारणवश। तो मैं आपको बताऊंगी कि आपका जो पहले पूरा पेट के बारे में हम जानेंगे कि आपका पेट क्या है, इसे आपका जो कंडक्ट है वो कौन कराएगा आपका, और इसके आपका क्या उद्देश्य है आपका पेट जो है हमारा, और इससे हमें क्या लाभ होगा। तो मैं आपको बता दूं, जैसा कि बहुत से विद्यार्थी थे जिन्होंने पेट का फॉर्म नहीं भरा है, नहीं भरा था पिछली बार, और वो रह गए थे। तो इस बार क्या है, मैं आपको बता दूं पहले पेट क्या है आपका और ये क्यों ज़रूरी है। तो आपको जैसे मैं बता दूं, हमारा जो उत्तर प्रदेश आपका अधीनस्थ जो हमारा सेवा चयन जो आयोग है हमारा UPSSSC जिसे हम कहते हैं, वो क्या करता है, बहुत सारी वैकेंसी निकालता है आपकी, ठीक है ना, बहुत सारी वैकेंसी निकालता है जिसके लिए आपका प्री और मेंस एग्जाम करते हैं हमारे। तो इस बार क्या है आपका, क्या हुआ है, यूपी जो UPSSSC जो वैकेंसी निकालता है उन्होंने आपके लिए पहले एक प्री एग्जाम के रूप में आपका पेट जो है उसे आपका हमें वो पहले देना पड़ेगा। उसके बाद जो आपकी UPSSSC जो है हमारा जितनी भी वैकेंसी निकालेगी आपके उत्तर प्रदेश में आपका, तो वो क्या होगा, जो बच्चे आपके पेट क्वालिफाइड होंगे वो हमारे सभी क्या होंगे, जो आपकी जो वैकेंसी निकली है उनमें वो आपके डायरेक्ट एग्जाम दे सकते हैं, यानी क्या मेंस का जो एग्जाम होगा वो आपके जो पेट क्वालिफाइड होंगे वो दे सकते हैं। तो मैं बात करती हूँ आप सबसे पहले कि हमारा पेट है क्या। पेट की फुल फॉर्म हम जान लेते हैं और इसे हम क्यों ज़रूरी है हमारा। तो जैसे मैं अगर बता दूं आपका पेट जो है हमारा, ऐसे हम P T, PET exam भी कहते हैं हमारा। इसकी अगर हम फुल फॉर्म लिखेंगे तो इसे हम कहते हैं प्रीलिमिनरी आपका एलिजिबिलिटी टेस्ट, एलिजिबिलिटी टेस्ट आपका। इसे अगर हिंदी में लिखेंगे तो आपका होता है आपका प्रारंभिक, प्रारंभिक पात्रता या फिर अर्हता भी जिसे कहते हैं हम, अर्हता परीक्षा। और जिसे हमारा जो आपका जो करवाएगा कंडक्ट जो इसने करवाया है वो आपका है जो हमारी यूपी आपकी जो UPSSSC आपका जो है हमारा यूपी जो UPSSSC है, इसे भी हम जानेंगे एक बार। उत्तर प्रदेश आपकी, उत्तर प्रदेश सब ऑर्डिनेट आपका, सब ऑर्डिनेट सर्विसेज कमीशन आयोग, कमीशन। तो ये हो गया आपका UPSSSC और ये हो गया आपका पेट। तो अगर हम इसे हिंदी में लिखना चाहेंगे आपका तो ये होगा हमारा उत्तर प्रदेश आपका, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, सेवा चयन आयोग। तो ये हो गई हमारी दोनों चीजें मैंने आपको बता दी। तो क्या है आपका जो उत्तर प्रदेश आपका जो क्या है UPSSSC जो है हमारा, वो क्या करता है, बहुत सारी आपकी जो ग्रुप सी से जो आपके रिलेटेड आपकी जो वैकेंसी होती है आपका, वो निकालता है हमारा। ग्रुप सी की जो वैकेंसी होती है उनको निकालता है आपका जो हमारा UPSSSC है वो। तो क्या किया है उन्होंने इस बार, उन्होंने उसे दो टीयर में किया है, यानी कि पहले आपका जो टीयर फर्स्ट में होगा उसमें आपका क्या होगा, हमारा जो पेट होगा वो आपको क्वालिफाइड होना चाहिए। फिर उसके बाद वो आपका टीयर सेकंड में आपका क्या करेंगे, मेंस एग्जाम निकालेंगे। तो उसमें क्या होगा आपको, अगर आप पेट क्वालिफाइड होंगे तो आप उसे उस मेंस एग्जाम को डायरेक्ट दे सकते हैं हमारा। लेकिन उसके लिए भी क्या होगा आपका, वो जो एक आपके कट लॉ जो कट ऑफ है वो जारी करेंगे। अगर आप उनके शॉर्ट लिस्ट में अगर आएंगे, आपका जो मार्क्स है आपके अच्छे हैं, तो आप वो क्या है हमारा जो मेंस एग्जाम है वो आप दे सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं आपका जो उत्तर प्रदेश जो वैकेंसी आपका UPSSSC जो है हमारा, वो आपका क्या करेगा, एक वर्ष में आपका एक बार जो हमारा पेट होगा वो होगा, एक वर्ष में एक बार परीक्षा कराएगा आपकी। और अगर हम बात करें आपकी जो Score card Validity होगी, यानी कि आपने अगर पेट का जो क्लियर फॉर्म, फॉर्म जो है आपने क्लियर कर लिया है तो उसका जो Score card होगा उसकी वैलिडिटी की अगर हम बात करें तो वो आपका एक वर्ष तक होगा। यानी कि आपका Score card की जो वैलिडिटी होगी हमारी, Score card की वैलिडिटी आपकी एक साल की होगी, आपकी एक साल की होगी, एक वर्ष की रहेगी। और अगर बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने नहीं कर पाया है पहली बार में, तो वो क्या करेंगे, वो आप दोबारा भी उस परीक्षा में बैठ सकते हैं। तो ये तो होगी आपके कुछ पॉइंट की बात। अगर मैं बताऊं कि आपका जो इस बार का जो एग्ज़ाम है आपका वो कब होना है, वो उन्होंने आपका जो डेट है वो तो फाइनल कर दी है, लेकिन आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उनकी एक टेंटेटिव डेट बताई थी, मैं आपको वो भी बताऊंगी अभी। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं आपका जो डेट है एग्ज़ाम की वो आपकी बताई गई है हमारा 18 सितंबर को आपकी परीक्षा होगी, 18 सितंबर 2022, संडे है उस दिन, संडे। तो ये है आपकी एग्जाम तारीख, यानी कि आपकी परीक्षा तिथि तिथि। तो ये हो गया आपका। अब मैं बता दूं आपका, जैसे आपके ख्याल आ रहा होगा कि आपका पेट क्यों ज़रूरी है, तो मैं आपको बता दूं आपका पेट, इसका जो मुख्य उद्देश्य है हमारा पेट मतलब पेट एग्जाम का, तो मैं बता दूं आपका, जैसे कि बहुत सारे बच्चे जो हैं हमारे बहुत सारी वैकेंसी में फॉर्म भरते हैं और वो सफल भी हो जाते हैं, लेकिन अगर क्या होता है दोबारा से वैकेंसी आती है हमारी, तो क्या होता है कि आपको उनको वापस से अपना फिर जो भी आपकी प्रोसेस होती है उन्हें शुरू से शुरू करनी पड़ती है, यानी कि उन्हें अपना पूरा आपका जो इंट्रो है वो देना पड़ता है, पूरी आपकी इन्फॉर्मेशन वापस से लेनी पड़ती है। तो यूपी जो ट्रिपल एस सी एस एफ सी है आपका, वो क्या करेगा, आपका पेट में एक बार अगर रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो क्या होगा, जब यूपी ट्रिपल एस सी जब आपकी वैकेंसी देगी आपकी, तो क्या होगा, आपका जो पहले से ही रजिस्ट्रेशन नंबर है और आपने उसके हिसाब से अगर उन्होंने जो कट कट ऑफ की जो लिस्ट जारी की है उसमें अगर आपने क्वालिफाइड कर लिया है तो आप क्या करेंगे, आप उस मेंस वाले एग्जाम में डायरेक्ट जा सकते हैं। आपको इसके लिए अपना वापस से पूरा आपका जो होती है आपकी जो जितनी भी आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देना होगा, पूरा एप्लीकेशन, ऐसा कुछ नहीं है। आपके एक रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। तो ये होगी आपकी, मैंने बताया आपका क्यों ज़रूरी है। अब मैं कुछ और बात करूंगी आपका, तो अब हम इसे हटा देंगे, आप इसकी शॉर्ट वो ले लीजिए स्क्रीनशॉट जल्दी से, फिर मैं बताऊंगी आपको जो यूपी ट्रिपल एस सी है आपका कौन कौन से एग्जाम निकाल, यानी कि कौन कौन सी आपकी जो वैकेंसी है आपकी वो निकालेगी, उसमें कौन कौन से आ जाएंगे हम, तो फिर हम उसकी जो सब चीज़ें जानेंगे। अब मैं इसे हटा देती हूँ। अब हम अगर आवेदन की बात करें, आपकी एप्लीकेशन फॉर्म की अगर हम बात करें हमारा, तो मई आपका बोला गया था, मई आपका जो है वो टेंटेटिव बताया गया था आपका मई 2022 में लास्ट वीक तक। तो आपका क्या है, ये एक टेंटेटिव डेट है आपकी, अस्थाई है आपकी टेंटेटिव। और आपका एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट जो बताई गई थी वो आपका जुलाई आपकी जो 2022 है वो थी आपकी। और आपका क्या होता है, रिकरेक्शन जो विंडो थी हमारी वो भी जुलाई में आपकी बताई गई है। तो जैसे ही अगर पेट के जितने आपके फॉर्म जब बताए जाएंगे तो मैं आपको आपको बता दूंगी, फिर से हम वीडियो बनाएंगे हमारा। और आप अगर आप चेक भी कर रहे हैं तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप चेक कर सकते हैं हमारा यूपी ट्रिपल एस सी आपका यूपी ट्रिपल एस सी आपकी गवर्नमेंट डॉट इन, ठीक है। आप खुद से जाके आपसे सर्च कर सकते हैं। अब मैं बता दूं आपको, मैंने आपको बताया है आपके दो टीयर में ये एग्जाम होगा आपका, तो ठीक है ना। टीयर फर्स्ट में आपका क्या होगा, आपका जो पेट होना चाहिए वो आपका क्वालिफाइड होना चाहिए। और टीयर हम अगर सेकंड की बात करते हैं हमारा, तो क्या होगा आपका टीयर सेकंड में आपका जो मेंस एग्जाम होगा वो होना चाहिए आपका। अगर वो दूसरी तरीके से भी अगर उनके कुछ और करना चाहते हैं, जैसे स्किल जो है टेस्ट होता है वो लेंगे आपका, नहीं तो फिजिकल टेस्ट जो होगा वो होगा। सबके लिए आपका अलग अलग दिया है। टीयर फर्स्ट में आपका क्या होना चाहिए, पेट होना चाहिए आपका। और अगर हम बात करें आपकी जो इसमें है टीयर सेकंड में है, तो आपका मेंस एग्जाम रहेगा हमारा, मेंस एग्जाम, और आपका स्किल टेस्ट भी आप इसी में कर लीजिए, स्किल टेस्ट, और आपका एक फिजिकल टेस्ट, फिजिकल टेस्ट। तो ये तो मैंने आपको बता दी आपके दो तरीके से, यानी कि दो हैं। आपको पहले पेट क्वालिफाइड करना होगा, फिर आपको मैंने बता दिया है आप मेंस में बैठ सकते हैं अगर आप उनकी कट ऑफ की जो लिस्ट है उसके लिए शॉर्ट लिस्टेड है तो। अब हम बात करेंगे कुछ और। अब मैं बताऊं आपको जो एग्जाम मोड है आपका वो क्या है, एग्जाम है जो प्रश्न है आपके वो कितने हैं हमारे, और आपकी जो भाषा है आपकी एग्जाम की वो कैसी है। तो अब मैं बात करूंगी जैसे आपका जो एग्जाम जो आपका पैटर्न है, यानी कि सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे जो एग्जाम की जो एज है आपकी, एज की अगर हम बात करेंगे तो आपकी यहाँ दी गई है आपके 18 से 40 वर्ष, 18 से 40 वर्ष दी गई है। और इसमें भी आपको आरक्षण मिलेगा आपका अलग अलग, जैसे वर्ग जो है हमारे उनमें आरक्षण है आपका, जैसे ओबीसी है आपकी तो उसमें 3 साल का, और अगर हम बात करें जो एससी और आपकी एसटी हैं उनमें 5 वर्ष का है हमारा। और नेक्स्ट जैसे अगर हम बात करें जो दिव्यांग हैं आपके उनमें 15 वर्ष का आपका, और जैसे स्पोर्ट्स वाले हैं आपके स्पोर्ट्स उन्हें मिलेगा आपका 5 साल का। ये तो रेज आपकी जो एज रिलैक्सेशन है उसकी बात हो गई। अब हम बात करेंगे जैसे कि मैं आपको बता दूं इसका जो लेवल होगा आपका स्तर होगा, एग्जाम जो लेवल होगा वो कैसा रहेगा, तो मैं आपको बता दूं एग्जाम जो आपका पहले एग्जाम जो है आपका वो कौन फिल कर सकता है, यानी कि एग्जाम की जो आपकी वो है वैलिडिटी है या इसे कौन फिल कर सकता है, मैं उसको बताऊंगी आपकी इसे कौन आपका फिल कर सकता है। तो मैं बता दूं आपका जो है आप टेंथ, टेंथ पास, टेंथ और ट्वेल्थ पास, पास जो स्टूडेंट हैं वो इसे भर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं आपका जो एग्ज़ाम लेवल होगा आपका, यानी कि परीक्षा का जो स्तर होगा हमारा वो कैसा रहेगा, तो मैं बता दूं आपका जो ट्वेल्थ आपका ट्वेल्थ जो प्लस है वो हमारा एग्ज़ाम आपका लेवल रहेगा आपका। अब मैं आपको बता दूं आपका जो क्वेश्चन है आपके वो कितने होंगे हमारे, उनका मार्क्स जो होगा वो कितना होगा, उसमें जो कट ऑफ आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो कितनी है आपकी, तो हम सब जानेंगे। अब हम बात करेंगे जो आपके प्रश्न संख्या है, क्वेश्चन नंबर जो है आपका, क्वेश्चन नंबर की अगर हम बात करें तो आपके कितने क्वेश्चन होंगे, सौ, सौ क्वेश्चन। और हम अगर बात करें आपका जैसे क्वेश्चन मार्क कितने हैं आपके, तो ये है आपका सौ नंबर का ही होगा हमारा। अब हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की थी, तो मैं आपको बता दूं नेगेटिव मार्किंग है आपकी, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की है आपकी, ठीक है, या फिर इसे आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। अगर हम बात करें अब हमारा जैसे कि आपका जो एग्ज़ाम का जो लैंग्वेज है वो कैसी रहेगी हमारी, एग्ज़ाम जो लैंग्वेज है यानी आपका जो एग्ज़ाम का जो भाषा है वो कैसी होगी, तो मैं आपको बता दूं बाइलिंगुअल होगी आपकी, जिसे हम द्विभाषा कहते हैं, यानी हिंदी और इंग्लिश में। तो ये तो होगी आपकी एग्ज़ाम लैंग्वेज की बात। अब मैं आपकी बात करूं तो आपका जो टाइमिंग ड्यूरेशन है आपका वो कितना रहेगा, तो मैं लिख देती हूँ आपकी टाइम ड्यूरेशन या फिर आपकी जो समय अवधि है वो कितनी होगी हमारी। तो जैसे मैं आपको बता दूं आपका जो 120 मिनट जो है हमारे, या फिर आपको पता है दो घंटे। तो ये तो होगी आपकी नॉर्मल कुछ बात, आपकी क्वेश्चन जो नंबर हैं वो कितने हैं, क्वेश्चन मार्क्स जो है वो कितना है, नेगेटिव मार्किंग कितने की है आपकी, और मैंने आपको बताया आपका जो लैंग्वेज की जो भाषा है वो कैसी है, बाइलिंगुअल है हमारा। टाइम ड्यूरेशन आपको 120 मिनट है आपकी। और मैं आपको बता दूं जो आपका जो क्वेश्चन का जो प्रकार होगा, टाइप जो क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन ऑफ टाइप जो होगा हमारा वो कैसा होगा, वो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होंगे वो होंगे आपके। आपका जो टाइप ऑफ क्वेश्चन जो होंगे तो वो होंगे आपके मल्टीपल मल्टीपल टाइप क्वेश्चन क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे हमारे। तो ये होगी आपके टाइप ऑफ क्वेश्चन की बात। अब मैं आपको बता दूं, अब हम कुछ जानेंगे आपके जो यूपी जो ट्रिपल एस सी है, आपकी जो ग्रुप सी की जो वैकेंसी है वो कौन कौन सी। और अगर मैं आप एक चीज़ और बता दूं, अगर मैं आपको आपका वेतन बताऊं आपका जो ठीक है, तो आपका क्या रहेगा, आपका दो तरीके से है आपकी, एक है आपका पे स्केल फर्स्ट, फर्स्ट आपकी, और दूसरी पे स्केल सेकंड, सेकंड। तो पे स्केल फर्स्ट में अगर हम बात करें तो आपका इसमें आपका जो शुरू होगा वो होगा हमारा आपका बावन सौ से शुरू होके आपका बीस हजार दो सौ। और अगर हम ग्रेड पे पे अगर इसकी बात करेंगे आपकी, तो ये रहेगा आपका उन्नीस सौ से ऊपर। तो ये तो होगी स्केल पे स्केल फर्स्ट की बात। अब हम पे स्केल सेकंड की बात करेंगे तो आपका होगा हमारा ये हो जाएगा आपका चौंतीस हजार तक है कुछ, चौंतीस हजार। एक सेकेंड रुकिए आप, ग्रेड पे की अगर मैं, हाँ तिरानवे सौ से मुझे याद, तिरानवे सौ से आपका चौंतीस सौ, एक सेकेंड में इसे सही से लिख देती हूँ, तिरानवे सौ से आपकी चौंतीस सौ, चौंतीस हजार। तो ये होगी आपकी स्केल। अगर हम ग्रेड पे की बात करें आपकी, तो ये जाएगा आपका जो पैंतालीस सौ है उससे नीचे। तो ये तो होगी आपकी इसकी जो फीस है वो उसके बारे में, यानी कि मैंने आपको बता दिया है आपका। अब हम बात करेंगे जो हमारा, पहले हम इसकी दो वैकेंसी है वो जान लेते हैं, फिर हम थोड़ा सा सिलेबस भी आपको बता देंगे। मैं आपको बता दूं इसमें आपका जो सिलेबस है उसमें ऑलमोस्ट जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं वो पूछे गए हैं। आपका हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी है, आपका इंग्लिश भी है, हिंदी भी है, हमारी साइंस भी है, आपकी पॉलिटिक्स भी है आपकी, और आपका रीजनिंग हो गया, आपका करंट अफेयर हो गया, ये सारे आपके, यानी कि टोटल इन्होंने आपके पंद्रह सब्जेक्ट दिए हैं। उनमें से हर एक एक में पांच पांच आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे हमारे, कुछ में से कुछ टॉपिक जो है उनमें से आपके दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अब मैं आपको बता दूं जो आपकी वैकेंसी है वो कौन कौन सी है। पहले तो जो आपकी यूपी ट्रिपल एस सी जो है आपका वैकेंसी निकालेगा वो मैं एक बार आपको बता देती हूँ कि वो आपकी कौन कौन सी हैं।
तो यूपी आपकी जो ट्रिपल सी वैकेंसी कौन सी निकालेगा आपकी जो, और मैंने आपको जो बताई है आपकी जो ग्रेड पे पे आपकी जो वेतन बताया है उसमें उसको मिला के भी मैं आपको बता दूं कुछ और भत्ते भी हैं, उनका भी लाभ आपको मिलेगा। तो मैं आप वैकेंसी की बात करती हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं आपका जो, एक सेकेंड रुक जाइए आप लोग, जो आपका राज राजस्व जो लेखपाल हैं आपके, लेखपाल आपके जिन्हें हम रेवेन्यू आपका अकाउंटेंट, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो हमारा जैसे कि मैं आपको बता दूं महिला कर्मचारी, स्वास्थ्य कर्मचारी, महिला स्वास्थ्य कर्मचारी कर्मचारी यानी कि आपकी female health worker, female health worker. फिर मैं अगर बात करूं आपका जैसे ये हो गया एक, ये हो गई आपकी दो। फिर हम अगर बात करें तो मैं आपको बता दूं जैसे कि आपका जो कृषि, आपकी जो कृषि सहायक जो हैं आपके, कृषि सहायक, कृषि तकनीकी लिख लीजिए यहाँ पे, तकनीकी सहायक यानी कि आपका एग्रीकल्चर टेक्नीशियन, एग्रीकल्चर टेक्निकल आपका टेक्निकल असिस्टेंट। फिर हम बात करेंगे तो आपकी जैसे तकनीकी सहायक हो गए। फिर आप, आपको हम अगर बात करें तो आपका जूनियर असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट। फिर मैं आपको कुछ और बताऊंगी आपकी, जैसे मैंने बताया आपको जूनियर असिस्टेंट। फिर हम बता, बात करेंगे आपका जो गन्ना पर्यवेक्षक जो होते हैं आपके, गन्ना पर्यवेक्ष, पर्यवेक्षक, तो यानी कि जिसे हम कैन, केन आपके जो होते हैं असिस्टेंट, या एक मिनट केन सुपरवाइजर लिख लीजिए यहाँ पे, बेहतर रहेगा आपका सुपरवाइजर। तो आपका गन्ना पर्यवेक्षक केन मतलब आपको पता है ना शुगर केन, शुगर केन आपका गन्ना रहता है वो हो गया। फिर अगर हम बात करेंगे आपका जो, आपका मैं बता दूं फॉरेस्ट, आपके जो फॉरेस्ट जो गार्ड है हमारे, जिसे हम यहाँ लिख देंगे आपके फॉरेस्ट जो गार्ड हैं आपके, वन जो आपके पर्यवेक्षक जो आपके वन पर्यवेक्षक। फिर आपके कुछ हैं आपके इंटरनल आपके अकाउंटेंट, इंटरनल अकाउंट, अकाउंट्स।
तो और और अगर मैं आपको बता दूं, जैसे एक्सरे आपका जो एक्सरे जो टेक्निकल है आपका टेक्नीशियन है हमारे, टेक्नीशियन आपके। और मैं अगर बात करूं एक्सरे के अलावा आपके लैब, लैब आपके जो टेक्नीशियन होंगे वो भी टेक्नीशियन। तो ये हो गए आपके लैब, आप एक्सरे टेक्नीशियन हो गए आपके, लैब टेक्नीशियन जो हो गए हमारे वो हो गए। अब मैं आपको कुछ और राष्ट्र हो गया, लेकिन आप हाँ एक और है आपका लेखा आपका परी, एक होता है लेखा परीक्षक, लेखा परीक्षक, लेखा परीक्षक में अगर हम बात करेंगे तो आपके जो ऑडिटर हैं वो ऑडिटर हैं वो। तो ये ऑलमोस्ट और भी हैं आपके, ग्राम विकास अधिकारी हो गया हमारा, वो भी लिख लीजिए आप, ग्राम विकास अधिकारी। तो ये कुछ मैंने आपको बता दी आपकी जो ग्रुप सी जो आपकी वैकेंसी, आपकी यूपी जो ट्रिपल एस सी जो वैकेंसी अगर इनमें से निकालता है और आपका अगर पेट आपका क्वालिफाइड है अच्छे मार्क्स से, तो क्या कर सकते हैं आप इन वैकेंसी में जो क्या है आप डायरेक्ट आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा इसकी बात। अब हम बात करेंगे हमारा, जैसे कि मैं आपको इसका सिलेबस बता देती हूँ थोड़ा सा जल्दी में, थोड़ा सा मतलब आपको रफली थोड़ा थोड़ा बताऊंगी, पूरा उसमें नहीं बताऊंगी, जितने सब्जेक्ट है मैं आपको वो बता दूंगी। तो हम बात करेंगे जो आपका सिलेबस है वो सिलेबस की अगर हम बात करें तो मैंने आपको बताया है पंद्रह सब्जेक्ट यहाँ पे आपके लिए गए हैं और उनमें से आपके जो दस सब्जेक्ट हैं उनमें से आपके जो हैं पाँच पाँच के क्वेश्चन हैं और जो पांच आपके हैं उनमें से दस दस के क्वेश्चन हैं, यानी कि आपके पंद्रह विषय। तो पंद्रह विषयों में से अगर मैं बात करूं आपका जो फर्स्ट है हमारा सबसे पहला वो होगा आपका भारतीय आपका जो इतिहास है, भारतीय इतिहास, ठीक है ना। अगर हम नेक्स्ट बात करें जो हमारे भारतीय जो राष्ट्रीय आंदोलन हुए थे हमारे, वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है ना। और अगर हम बात करेंगे आपका भारतीय इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, और हम बात करेंगे तो जैसे कि आपका भूगोल ले लीजिए आप, भूगोल हो गई। फिर हम बात करेंगे आपका भारतीय जो आपकी अर्थव्यवस्था है वो अर्थव्यवस्था, और आपका भारतीय जो आपका संविधान है हमारा भारतीय संविधान, तथा लोक प्रशासन आपका, लोक प्रशासन। प्रशासन, ठीक है। और अगर मैं बात करूंगी आपके जैसे कि आपका भारतीय इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, आपकी भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान, लोक प्रशासन। अगर मैं आपकी और बात करती हूँ तो आपका जैसे कि मैं यहाँ लिख देती हूँ आपके प्राथमिक आपकी अंक गणित, प्राथमिक अंक गणित। फिर अगर मैं बात करूँ आपकी सामान्य आपका विज्ञान होगा हमारा, जिसमें आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी दोनों होंगी, सामान्य विज्ञान आपका। फिर हम बात करें आपकी सामान्य हिंदी, हिंदी होगी। फिर हम बात करें तो आपका सामान्य अंग्रेजी, आपकी अंग्रेजी। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपकी जो सामयिकी है, यानी कि आपकी जो करंट है वो सामयिकी। और अगर मैं बात कर दूं आपका जो हमारा सामान जो अध्ययन है हमारा अध्ययन हो गया। तो ये ऐसे दस तरीके से हैं आपके दस सब्जेक्ट तो ये हो गए। इन सभी में से आपको मैं बता दूं आपके जो मार्क्स होंगे, यानी कि आपके जो क्वेश्चन होंगे वो भी आपके पांच क्वेश्चन होंगे पांच मार्क्स के। तो उसमें से भी पांच पांच आपके, ये भी पांच है, ये भी पांच है आपके, ये भी इसमें से प्रश्न पांच भी आएंगे और अंक भी पांच हैं आपके। ये भी आपके पांच नंबर का, ये भी पांच नंबर, ये भी पांच, ये भी पांच, ये भी, और क्वेश्चन संख्या भी आपकी पांच पांच है। अब हम बात करेंगे कुछ हमारे जो पांच और बचते हैं हमारे सब्जेक्ट उनके बारे में। तो मैं इसे हटा देती हूँ। अब हम बात करेंगे जैसे कि मैं बता दूं आपका, एक मिनट, सामकी और जो आपका सामान्य अध्ययन है ये वाले पांच नहीं है, ये आपके कितने होंगे, ये आपके दस नंबर के होंगे। मैं लिख दूंगी आपका ये दस नंबर से आपका, ये भी दस नंबर से आपका। और अगर जैसे हिंदी आपका जो पद गद्यांश है आपका वो हो गया आपका, और एक आपका ग्राफ व्याख्या हो गई हमारी, और एक हमारी तालिका व्याख्या होगी, उनमें आपके कितने होंगे, दस दस से होंगे। तो यानी दस हो गए थे हमारे, तो ये एक आपका ग्यारह, बारह और तेरह, चौदह और आपका पंद्रह। तो ग्यारह की अगर हम बात करेंगे सामान्य अध्ययन, अब हम बात करेंगे हिंदी, हिंदी जो आपकी गद्यांश और जो व्याकरण है आपका, हिंदी गद्यांश व्याकरण ये हो गया, ये भी आपका दस नंबर का होगा। फिर हम बात करेंगे आपका जो ग्राफ है आपका, ग्राफ व्याख्या व विश्लेषण, और आपका एक तालिका आपका होगा, तालिका व्याख्या और विश्लेषण, ये भी आपका दस नंबर का है, ये भी दस नंबर का है। और आपकी जो तालिका है वो भी कैसी होगी, दस नंबर की ही होगी हमारा। तो मैं आपको कुछ और बता दूं, आपका जैसे एक चीज रह गई है आपकी, एक आपका तर्क रह गया है, रीजनिंग रह गई थी हमारी, वो आपकी कितने नंबर की होगी हमारी, पाँच नंबर की होगी। और अगर मैं आपका बात करूं जो आपकी अर्थव्यवस्था, मैंने भारतीय अर्थव्यवस्था लिखी थी, भारतीय अर्थव्यवस्था शायद रह गई है, अगर नहीं है तो आप देख लीजिएगा अर्थव्यवस्था। तो ये हो गए आपके, मैंने आपको बताए थे कितने कितने थे आपके, आप लोग सभी बता दीजिए जल्दी जल्दी। तो ये हो गए आपके सभी जो हमारे हैं आपके। तो मैंने आपको ये बता दिया आपका जो आपका सिलेबस था एक इनका, लेकिन आपको इनमें सभी आप पाँच पाँच का नंबर का है, तो आप ये मत सोचिए कि आपका सिंपल होने वाला है, क्योंकि पाँच नंबर से है आपका, पाँच क्वेश्चन है, तो हमें नहीं पता कि आपका जो क्या है कहाँ से भी पूछ सकता है, कहीं से भी पूछ सकता है। तो मैं अगर अभी से आप तैयारी शुरू कर दीजिए। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, बहुत ही ज़रूरी बात है, हमारा जो nik education है वो बहुत ही जल्द आपका, अगर कहें तो इसी वीक में हमारा क्या है, आपका जो पेट का बैच है वो शुरू करने वाला है। तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा। तो thank you, मिलते हैं हम लोग कल।